jyotish के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें AstroEdify चैनल को और नोटिफिकेशन के लिए दबाएं इस बेल आइकन को। Namaskar, आप सभी दर्शकों का AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कि सूर्य जब छठे भाव में किसी भी व्यक्ति की कुंडली में स्थित होता है तो उसके कैसे परिणाम दिखाई दे सकते हैं। यहाँ हम दो परिस्थितियों के बारे में जानेंगे। एक कि यदि सूर्य अच्छी परिस्थिति में है, बलशाली है और छठे भाव में है तो वो किस तरीके के परिणाम दे सकता है, और दूसरा कि यदि वो कमज़ोर, बलहीन या पीड़ित हो जाता है या शत्रु है तो वो किस तरीके के परिणाम दे सकता है। तो आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए website पर जा सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो आज हम जान रहे हैं कि सूर्य के छठे भाव में बैठने पर क्या परिणाम दिखाई देते हैं अक्सर। देखिए, छठा भाव जो होता है वो दुस्थान भाव माना गया है और उपचय स्थान है। ये एक अशुभ भाव माना जाता है jyotish में। छठे भाव में से हम रोग, ऋण, शत्रु, किसी भी प्रकार की बाधाएं और परेशानियां, समस्याएं जीवन में होने वाली देखते हैं। तो यहाँ पे जो भी ग्रह बैठते हैं उनको कभी भी बहुत सहज नहीं माना जाता, यानी वो कंफर्टेबल नहीं होते। इसमें हालांकि एक चीज़ अच्छी होती है कि यदि छठे भाव में क्रूर ग्रह बैठते हैं, नेचुरल मेलिफिक्स, तो वो अच्छा परिणाम दे पाते हैं। उसके पीछे वजह है एक, वो क्या है अभी उसके बारे में बात करेंगे। पर सूर्य, मंगल, शनि, राहु, ये जैसे ये ग्रह यदि छठे में बैठते हैं तो ये अच्छे परिणाम देने की भी ताकत काफ़ी रखते हैं। पर इसमें एक बात गौर करने वाली ये होती है कि छठा भाव में बैठने वाले जो भी ग्रह हैं उनका व्यवहार कैसा है। अगर वो शुभ हैं तो फिर छठे भाव में बैठकर अच्छे परिणाम देने की क्षमता रखेंगे। अगर वो शत्रु हैं, अशुभ हैं, कुंडली में व्यक्ति के लिए मारक हैं, तो वो छठे भाव से नकारात्मक परिणाम ही अक्सर ज़्यादा देंगे। तो ये एक क्लैरिफिकेशन है जिसको ध्यान में रखना चाहिए। ये कोई थंब रूल नहीं होता है कि मंगल, शनि, राहु या सूर्य जैसे ग्रह छठे में बैठ गए तो वो हमेशा आपको बहुत बेहतरीन परिणाम देने वाले हैं। ये निर्भर करता है कि वहाँ उनकी स्थिति कैसी है, क्या वो आपके लिए मित्रवत है या शत्रुवत है। अगर मित्रवत है तो ही ढंग के परिणाम आएंगे, शत्रुवत है तो वो उतने ही उत्पात मचाएंगे। तो यहाँ पे ये बात रहती है कि छठे भाव में ग्रह जो बैठा उसकी स्थिति को गौर से देखना बहुत ज़रूरी होता है। तो खैर अब बात आगे बढ़ाते हैं। और सूर्य छठे में बैठे तो किस प्रकार के परिणाम होते हैं। सबसे पहले जिस परिस्थिति की हम बात करेंगे वह है कि सूर्य अच्छा है, शुभ है और मजबूत है। तो शुभ है, मजबूत है, यानी शुभ का अर्थ है कि वो व्यक्ति के लिए केंद्र त्रिकोण के भावों का स्वामी है और वहाँ पे छठे भाव में मित्रवत राशि में, उच्च की राशि में, या फिर अपनी अपनी तो नहीं, अगर अपनी खुद की राशि होगी तो केंद्र या त्रिकोण का स्वामी तो नहीं बनेगा। पर यह है कि अगर वो मित्रवत राशियों में है और उच्च की राशियों में है, और यहाँ तक कि अगर स्वग्रही भी हो जाए तो भी उसके पास खराब एक पहलू तो आएगा, अशुभत्व तो आएगा, पर फिर भी वो शक्तिशाली माना जाएगा, पर उसके पास शत्रु पक्ष भी होगा अगर वो छठे का स्वामी होकर छठे में ही बैठ जाए तो। पर बात यहाँ ये हो रही कि सूर्य यदि शुभ है, मित्रवत है और अच्छी राशियों में बैठा है, या फिर जिस भी राशि में वो बैठा है उसका स्वामी ग्रह उसको उसको बल देता है, यानी वो उसका स्वामी ग्रह अच्छी कंडीशन में है, राजयोग धनयोग कुछ अच्छे बनाता है, कुंडली में उसकी परिस्थिति बेहतर है और सूर्य का संबंध अच्छे ग्रहों से है, मतलब दृष्टि में या योगों में छठे में यदि बैठा है तो दूसरे जो शुभ ग्रहों या उसके मित्रवत ग्रहों अच्छे योग कुछ बनाता हो छठे में बैठकर, तो सूर्य को अच्छा माना जाएगा, खराब नहीं माना जाएगा और सूर्य छठे में बैठने पर काफ़ी अच्छे परिणाम देने की ताकत रखेगा। तो अब यहाँ पे अगर सूर्य की ऐसी परिस्थिति है कुंडली में तो वो किस प्रकार के रिजल्ट दे सकता है, पहले उसे देखते हैं। तो यहाँ पे पहले यदि सूर्य शुभ है, बलशाली है, तो छठे में बैठकर छठे भाव के चीज़ों में वृद्धि करता है, यानी छठे भाव की जो भी चीज़ें होंगी, विषय वस्तुएं जो उसके अंतर्गत आती हैं, उन सब में लाभ दिखाई पड़ता है, हानि नहीं दिखाई पड़ती। पर एक बात रहती कि छठे का पक्ष समाप्त नहीं होता। तो इसका अर्थ क्या है कि सूर्य जैसे छठा भाव संघर्षों का होता है, देरी का होता है, तो यहाँ पे जीवन में कहीं ना कहीं संघर्ष होते हैं, देरी होती है, पर विजय प्राप्त होती है, अल्टीमेटली चीज़ें हासिल हो जाती हैं। दूसरा छठा भाव जो होता है वो रोग, ऋण, शत्रु, बाधाएं इनका होता है। तो ये भी अगर जीवन में कभी आते हैं तो इनके ऊपर भी विजय प्राप्त होती है। ये हमेशा व्यक्ति को सफलता जरूर देगा अगर सूर्य छठे में मजबूत है। ये कभी नहीं होगा कि आपको वो हरा दे, वो हमेशा विजय कराता है। वो पर विजय कैसे होती है? जूझ कर, लड़ाई करके, सामना करके, शत्रु को पहले जो भी छठे भाव की चीज़ें, छठे भाव का अर्थ है कोई भी चीज़ जो आपके लिए बाधा है, एनीथिंग, कोई आपका शत्रु हो सकता है, कोई ऋण हो सकते हैं, कर्जे, उधार, या कोई शारीरिक समस्याएं, कोर्ट कचहरी के मामले, जीवन में कोई व्यक्तिगत समस्याएं, कुछ भी जो भी है वो छठे से देखी जाती हैं। तो उनमें विजय प्राप्त होती है, पर पहले आप उस समस्या से जूझते जरूर हैं। तो ये छठे का नकारात्मक पक्ष तो आएगा कि you will face those things which are represented और कंट्रोल्ड बाय 6th house. आप उससे बच नहीं सकते हैं, कहीं ना कहीं किसी न किसी संदर्भ में जीवन के किसी न किसी पहलू पे वो इम्पैक्ट जरूर देगा। वो कुछ भी हो सकता है, वो, वो जैसा मैंने जिन जिन चीज़ों की बात कही, वो रोग भी हो सकते हैं, ऋण भी हो सकते हैं, कर्ज भी हो सकते हैं, शत्रु पक्ष भी हो सकते हैं, कोई अन्य बाधाएं भी हो सकती हैं, करियर में इश्यूज हो सकते हैं, anything whatsoever, anything whatever can happen, but person is able to Conquer them, overpower them, उनको उनके ऊपर सफलता और विजय प्राप्त होती है। सूर्य छठे में जिसका बहुत अच्छा परिणाम है जो व्यक्ति को प्रदान करता है। अब ये होता क्यों है, उसका भी एक कारण है। ये ऐसे ही नहीं है कि अपने आप ही हो जाता है, क्योंकि छठे भाव में क्रूर ग्रह क्यों अच्छे माने गए, उसका कारण है। उसका कारण है कि देखिए सूर्य, मंगल, शनि जो होते हैं ये ग्रह नेचुरल मेलेफिक्स हैं, पर इनके अंदर ही क्या होती है, इनके अंदर कर्मठता है, दृढ़ता है, मेहनत मशक्कत के ग्रह होते हैं, हार नहीं मानते, जब तक चीज़ हासिल ना हो जाए तब तक डटे रहते हैं, साहस, साहस होता है, छोड़ के भागने की आदत नहीं होती है, ये एक दृढ़ निश्चय होता है कि सोच लिया तो अब पूरा करेंगे। ये वह चीज़ें हैं जो व्यक्ति को सफल बनाती हैं अंततः। तो इसका एक लॉजिक यही है कि छठे में क्रूर ग्रह क्यों अच्छे माने जाते हैं। जो बेनिफिक्स होते हैं वो, वो अच्छे नहीं माने जाते क्योंकि वो सॉफ्ट planets हैं, जैसे शुक्र, चंद्रमा, बुध, गुरु, ये सब छठे में बिल्कुल बढ़िया नहीं होते हैं क्योंकि ये नेचुरल बेनिफिक्स हैं, इनका इतना टफ जो है एटीट्यूड नहीं होता है। तो यहाँ पर ये जो ग्रह है मंगल, शनि, राहु, सूर्य जैसे, ये बड़ा अच्छा परिणाम दे पाते हैं। ये सिर्फ छठे में ही नहीं, तीसरे छठे उपचय स्थान, तीसरे छठे दसवें ग्यारहवें भावों में ये अच्छा परिणाम दे पाते हैं। तो यहाँ पे सूर्य जो है व्यक्ति के भीतर कई ऐसे लक्षण भी हैं, गुण भी हैं जो प्रकृति में दे सकता है। जैसे हमने बात कही, साहस देता है, मेहनत करने में यकीन देता है। आप जो है किसी एक लक्ष्य को यदि सोचते हैं तो पहली बात तो लक्ष्य सही सोच सोचने पे लेके जाता है। कई बार ऐसा होता है कि हम <clears throat> चीज़ों के लिए मेहनत तो कर रहे होते हैं, परिश्रम तो कर रहे होते हैं, बट वो दिशाएं हमारे लिए सही नहीं होती हैं। तो यहाँ पे पहले तो दिशा भी सही चयन करवाता है कि आपने जो दिशा चुनी है वो डायरेक्शन सही है, और फिर उस दिशा में जो कार्य चाहिए वो भी कर पा रहा है व्यक्ति। तो ये दोनों ही चीज़ें होती कि मिस डायरेक्शन नहीं पैदा होता और कार्य में सफलता भी मिलती है। तो यहाँ क्या हो रहा है, इच्छा शक्ति अच्छी है, दृढ़ संकल्प अच्छा है, मेहनत मशक्कत में यकीन है, एक्शन ओरिएंटेड होते हैं, कर्मनिष्ठ हैं, कर्तव्यनिष्ठ हैं। व्यक्ति अपने जीवन में पुरुषार्थ से आगे बढ़ता है, मेहनत से आगे बढ़ता है, भले ही कितनी दुरूह परिस्थिति से जो है व्यक्ति आया हो। यहाँ पे यदि सूर्य बलवान है, अच्छे योग बनाता है, तो ये आपको बिल्कुल निचले स्तर पे भी अगर होगे तो ये ऊंचा उठाएगा जरूर, असंभव है कि ये ना हो। अगर सूर्य अच्छा है तभी होगा, वरना नहीं। तो यहाँ पे ये बात रहती है कि जो हमने बात कही, dedication, will power, action oriented, toughness, relentlessness, ये सारी जो गुण है अच्छे, ये सब व्यक्ति के भीतर भरता है। जैसे जैसे आप प्रगति करते हैं जीवन में, अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करते हैं, लक्ष्यों को प्राप्त करते हैं, वैसे वैसे ये आपके भीतर आत्मविश्वास को भी बढ़ाता है। Confidence increases upon oneself after accomplishments of ambitions.
and goals, तो ये चीज़ नज़र आती है। दूसरा, ये इसी वजह से करियर में प्रोग्रेस के लिए, प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए बड़ी अच्छी स्थिति मानी जाती है, खासतौर से कंपटीशन के लिए। कोई भी प्रतिस्पर्धा, छठे भाव से हम कंपटीशन देखते हैं, भारत में हर व्यक्ति कोई ना कोई कंपटीशन की तो तैयारी कर ही रहा होता है। तो यहाँ पे ये बात है कि छठे में यदि सूर्य बलवान है तो ये कंपटीशन में सक्सेस जरूर देता है, भले ही वो कौन से क्षेत्र में होगा वो अलग बात है, वो तो बाकी ग्रह भी बताएंगे, पर यहाँ पे ये बात रहती है कि छठे भाव से प्रतिस्पर्धा में विजय प्राप्त कराने के लिए अच्छा माना जाता है। तो सूर्य जो है आपको इस वजह से क्या है, नौकरी, करियर और छठा भाव सेवा का है, नौकरी के लिए हम देखते हैं उसको सर्विस, तो उसके लिए बड़ा शुभ स्थिति हो जाती है, उसमें तरक्की देता है। पर जैसा मैंने कहा, यहाँ जो स्थिति होती है वो छोटे से शुरू करके व्यक्ति ऊंचे तक जा पाता है, बाकी अन्य योगों पर भी ये निर्भर करता है, पर यदि सूर्य बलशाली है तो ये आपको सफल जरूर बनाएगा। इसके अलावा कई ऐसे क्षेत्र होते हैं जो छठे भाव को लेकर के बड़े अच्छे माने जाते हैं। यदि करियर के लिए सूर्य का प्रभाव कुंडली में आ रहा हो तो ये जैसे चिकित्सा का क्षेत्र है, medicine, health care, life science, इनसे रिलेटेड जो काम है, करियर है बहुत अच्छा, पब्लिक सर्विस है, राजनीति है, समाज सेवा है, प्रशासन प्रबंधन के इलाके हैं, बैंकिंग का क्षेत्र है, खेल जगत है, स्पोर्ट्स है, इनके लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये सारे ऐसे, और एक और है डिफेंस और पुलिस। छठे भाव से हम शत्रु देखते हैं, तो शत्रु का अर्थ है कि आ, या, आ, आ, कोई भी चीज़ जो जिसके ऊपर आप जो है लॉ एंड ऑर्डर अप्लाई करते हो, तो वो भी यहाँ पे डिफेंस एंड पुलिस भी इसके अंतर्गत आता है। तो ये ऐसे कुछ एक इलाके हैं जिनके लिए सूर्य अगर करियर के लिए कुंडली में जिम्मेदार है तो इनमें सफल भी बना सकता है। इसके अलावा ये जैसा मैंने कहा कि आपके जीवन में कहीं ना कहीं समस्याओं को जो है ये देगा, और वो कोई भी समस्याएं हो सकती, खास तौर से उस भाव से रिलेटेड जिसका स्वामी ग्रह सूर्य है कुंडली में, पर वो समस्याएं जो है धीरे धीरे व्यक्ति, जैसा मैंने कहा, उसको ओवर पावर कर पाते हैं, उसको जो है ख़त्म कर पाते हैं। तो ये एक अच्छे पक्ष हैं सूर्य के जो छठे में बैठने पर नज़र आते हैं। और इसमें एक ये भी है कि छठा भाव रोगों का है, हेल्थ प्रॉब्लम्स का है, तो ये कहीं ना कहीं हेल्थ इश्यूज देता रहता है बीच बीच में कभी ना कभी, खासतौर से जब दशाएं ऐसे ग्रहों की आए तो और भी ज़्यादा। पर ये बात रहती है कि अगर कोई रोग या कोई परेशानियां या कोई चोटें अगर लगती भी हैं शरीर को, कोई कभी कोई कष्ट भी होते हैं तो वो ठीक हो जाते हैं, रिकवरी होती है, पर ये आती जाती स्थितियाँ देखने मिलती हैं। पर ओवरऑल क्या है, strong physical and mental strength प्रदान करेगा अगर छठे में सूर्य अच्छा है। तो ये कई एक बेहतर पक्ष है, बहुत अच्छे लक्षण हैं जो सूर्य के छठे में देखने पे मिलते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं दूसरी परिस्थिति की, यदि सूर्य कमज़ोर हो जाए, बलहीन है, शत्रु है, यानी छठे आठवें बारहवें भाव का ही स्वामी है, अशुभ ग्रहों के साथ उसका संबंध है, पीड़ित हो जाता है, ग्रहण योग बना के रखे हुए हैं, मृत्यु भाग में है, या फिर <clears throat> जिस राशि में वो बैठा है, उसका स्वामी ग्रह बहुत कमज़ोर हो गया है, उससे कोई बल प्राप्ति नहीं है, तो सूर्य के पास क्या होगा, अब कोई ताकत नहीं बचेगी। और अगर वो मारक है या जो है दुस्थान भावों का स्वामी है तो वो और भी ज़्यादा जो है नकारात्मक माना जाएगा, उसके पास पूरी क्षमता होगी नुकसान पैदा करने की। और इसमें फिर से एक बात क्लैरिफाई करता हूँ, अगर सूर्य जो है वो नकारात्मक हुआ तो वो उसके पास क्या है, शत्रु पक्ष है, यानी अशुभत्व है, मेलिफिक नेचर है, तो वो लाइफ में मेलिफिक रिजल्ट्स देगा अवश्य। मान लीजिए छठे का स्वामी होकर छठे में बैठा, तो छठे के कोई ना कोई इलाकों को परेशान जरूर करेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए छठे का स्वामी सूर्य छठे में बैठा, तो मान लीजिए ये हेल्थ प्रॉब्लम दे सकता है, पर आपके जो करियर है, शत्रु है, इन पे आपको हमेशा जो है सफल करवा देगा। तो ये चीज़ रहती है कि सूर्य अगर अपनी मतलब परिस्थिति उसकी भली अगर मेलिफिक है, शत्रु है, तो शत्रु होने के नाते कुछ ना कुछ नुकसान करना उसका नेचर है, स्वभाव है। पर अगर वो उसकी राशि फिर भी ठीक ठाक है, प्लेसमेंट ठीक है, तो वो आपको छठे के बेहतर परिणाम भी देगा, मिक्स्ड रिजल्ट्स आएंगे। पर अगर वो शत्रु होने के साथ साथ खराब राशियां, कोई बल नहीं, कुछ नहीं, और अफ्लिक्ट है, पीड़ित है भयंकर तरीके से, तो फिर वो टोटल बर्बाद रिजल्ट ही देगा। तो अब यहाँ पे सूर्य नकारात्मक अगर हो जाए, वीक एंड अफ्लिक्टेड, तो यहाँ पे क्या होता है, जितने भी हमने लक्षण कहे उसका ठो पूरा तरीके से विपरीत, टोटल अपोजिट नजर आता है। तो यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले शरीर में ऊर्जा की खत जो है कमी हो जाती है। आप या तो क्योंकि छठा भाव स्वास्थ्य है, हेल्थ, तो रोग भी हम वहीं से देखते हैं और स्वास्थ्य भी वहीं से देखते हैं। तो यहाँ पे या तो आपको अक्सर रोग घेरे रहते हैं, शरीर में एनर्जी नहीं होती, कोई एक ऊर्जा महसूस नहीं करते, विल पावर कुछ नहीं है, मेहनत में कोई यकीन नहीं है, डेडिकेशन कुछ नहीं होता, सीरियसनेस नहीं होती, असमंजस बहुत होता है, दिशा कभी चुन नहीं पाते, फैसले गलत हो जाते हैं, या हमेशा जो है एक गलत राह पकड़ के ही व्यक्ति चलता है, कोई भी काम पूरे नहीं होते, आलस भरा पड़ा रहता है। और हमारे हम कोई काम अगर उत्साह में आके शुरू भी कर दें तो पूरा कभी नहीं कर पाते, जिम्मेदारी उठाने में असमर्थ हो जाते हैं, करियर में इनस्टेबिलिटी पैदा होती है, लगातार फेलियर दिखाई पड़ते हैं, लगातार असफलताएं दिखाई पड़ती हैं, और वो व्यक्ति के आत्मविश्वास को बिल्कुल खत्म कर डालती, तोड़ डालती हैं, चरमरा डालती हैं। क्योंकि छठा भाव क्या है, बाधाएं, वो टेस्ट लेता है कि कितने ताकतवर हो, कितने टफ हो तुम। अब यहाँ पे सूर्य कमज़ोर हुआ तो आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्कुल पाताल में चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कंडीशन ये रहती है कि सूर्य जो है वो वीक अगर हुआ तो आत्मविश्वास लगातार जो जीवन में असफलताएं व्यक्ति देखता है उसके चलते बिल्कुल ही खत्म हो जाता है। तो हम अगली दफ़ा कोई भी काम करने के लिए इच्छुक ही नहीं रह जाते।
जिस वजह से करियर में, फाइनेंसेस में इनस्टेबिलिटी भी पैदा होती है। इसके अलावा लगातार संघर्ष जारी रहता है, खत्म नहीं होता, देरी होती, कोई भी काम एक बार नहीं होगा, अटक अटक के होगा, रुला रुला के होगा। दूसरा, या फिर चीज़ें अगर गलत दिशा में व्यक्ति कभी कोई कार्य कर रहा हो, मान लीजिए फॉर एग्जांपल कोई व्यक्ति किसी चीज़ के लिए प्रयास कर रहे हैं कि इस जगह पे हमें नौकरी मिल जाए, अब कुंडली में उसके योग नहीं आते, पर वो फिर भी लगे हुए हैं, लगे हुए हैं, हो नहीं रहा है, तो इसमें क्या रहता है कि लगातार जो है असफलताएं आ रही हैं या चीज़ों का डिनायल हो रहा है। तो इसमें कई दफ़ा जो है एक confusion, misdirection, poor decision making भी बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही होती है। इसके अलावा छठे भाव की जितनी भी चीज़ें हैं, पहले जहाँ था कि उसके ऊपर आप विजय प्राप्त करेंगे, अब उनसे ही लगातार परास्त हो जाएंगे, लगातार हारते हैं। तो छठे भाव में क्या है, पहले अगर सूर्य मजबूत है तो शत्रु पे आप विजय प्राप्त करेंगे, अगर कमजोर हो गया तो शत्रु आप पे विजय प्राप्त करेंगे। तो you face losses from the enemies, शत्रुओं से आपको नुकसान होता है, सरकार से नुकसान होता है, कोर्ट कचहरी के मुकदमेबाजी होती है, मुकदमेबाजी में हारते हैं। और दूसरा लोन्स या डेट्स, कर्जे हैं, उधार है, कुछ भी खड़ा होता है, चुकता नहीं है। और दूसरा मानहानि, सूर्य क्या है, समाज में आपका मान, यश, पद, प्रतिष्ठा, तो ये कोई तरीके की मानहानि या लॉस ऑफ स्टेटस या रेपुटेशन पैदा कर सकता है। करियर मतलब जो आपका कार्य क्षेत्र है, वर्क एनवायरनमेंट काफ़ी टॉक्सिक हो जाए, कार्य क्षेत्र पे बहुत जो है परेशानियां महसूस करे, समस्याएं महसूस करे, साथ के कर्मचारियों से बहुत दिक्कतें हों, ये भी होता है। हालांकि ये तो बड़ी कॉमन कंप्लेंट होती है कि हमारा वर्क एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है। मैं जेन्युइन टॉक्सिक वर्क एनवायरनमेंट की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे वाकई में कार्य करना दुश्वार है। ये छोटी मोटी कंप्लेंट्स की बात नहीं हो रही है। और दूसरी बात रहती है कि ये शारीरिक स्वास्थ्य को बहुत ख़राब कर सकता है। अगर रोग के भाव में छठा भाव रोग स्थान है, पीड़ित होकर बैठा तो शरीर को रोग देगा। तो रोग में जो है कई तरीके की कोई भी परिस्थितियाँ वो योग पे निर्भर करेगा। बट सूर्य क्या है, इम्यून सिस्टम है, हड्डियाँ हैं, आंखें हैं, सिर है, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है, मतलब हार्ट की और ब्लड सर्कुलेशन की कोई भी समस्या है वो सारी चीज़ें देने की ताकत रखता है। पर्सनालिटी डिसऑर्डर किसी भी प्रकार के, कई प्रकार के होते हैं, वो उनमें से कुछ भी संभव है, योग पे निर्भर करेगा। किसी तरीके की चोट चपेट है, खास तौर से जल जाना यानी बर्न्स, बर्न्स हैं, कोई कई, कई व्यक्ति को ए, कोई झुलस गए, कहीं कोई आग में जो है जल गए, ये चीज़ है। सूर्य क्या है, अग्नि, तो ये चीज़ चोट या कोई एक्सीडेंट या इंजरी या कोई चीज़ से जल जाना, ये भी जो है छठे भाव से देखने मिलता है। और इसके अलावा सूर्य जो है यहाँ पे कमज़ोर होगा तो ये व्यक्ति के भीतर जो है एक ऐसी प्रवृत्ति भी देता है जिसमें हम दूसरों के ऊपर अपनी कमियों और असफलताओं का ठिकरा फोड़ने लग जाते हैं, दोषारोपण करते हैं परिस्थितियों और अपने जीवन में मौजूद लोगों के ऊपर कि इन इस फला परिस्थिति या फला व्यक्ति की वजह से हम कामयाब नहीं हो सके, वरना हम बहुत कामयाब हो सकते थे। तो ये जो चीज़ है ये भी सूर्य प्रदान करेगा अगर छठे में खराब है तो। और दूसरी बात कि जिस भाव का वो स्वामी होगा उस भाव की जो भी चीज़ें होंगी वो छठे में जाने पर खराब हो जाएंगी, उनसे रिलेटेड समस्याएं अब अक्सर पैदा पैदा होंगी। तो मान लीजिए सातवें भाव का स्वामी छठे में चला गया, खराब हो गया, शादी ब्याह में तकलीफें, शादी ब्याह से रिलेटेड सबसे ज़्यादा मुसीबत पैदा होगी। ऐसे ही जो है चौथा भाव है, चौथा भाव ज़मीन जायदाद हो गया, माँ हो गई, आ, आ, तो इनसे कोई समस्याएं पैदा हो रही हैं और घर में अशांति का वातावरण रहता है, सुख नहीं होता है, ये चीज़ें। तो ये उदाहरण है कि जिस भाव का स्वामी होगा वो अगर छठे में जाके ख़राब हुआ तो उससे रिलेटेड समस्याएं बहुत ज़्यादा पैदा होती। सूर्य पिता का कारक होता है और हमारे सीनियर्स बॉसेस का कारक होता है, जो हमारे ऊपर के अधीन अधिकारी लोग होते हैं जहाँ पे आप काम कर रहे हैं, तो उनसे लफड़ेबाजी बहुत देता है, परेशानियां देता है। या तो पिता को कोई नुकसान हो जाए, उनका स्वास्थ्य खराब रहे या उनको कोई जीवन में तकलीफें हो, या फिर आपका उनसे संबंध बर्बाद कर दे। ऐसे ही बॉसेस के साथ जो है अनबन होती है, मनमुटाव हो जाते हैं, ईगो क्लैश होते हैं और कार्य क्षेत्र पर तकलीफें महसूस होती हैं। दूसरा, ये ईर्ष्या बहुत पैदा करेगा। छठे भाव में अगर सूर्य हो, खासतौर से मंगल वगैरह वहाँ बैठ गए तो ये और ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे क्या है कि ईर्ष्या और हर चीज़ में नुक्स निकालना, complaints, you never see the the bright picture, you always see the darker side. तो यहाँ पे जो है ये नकारात्मक पहलू भी देता है। तो इसमें देखिए कि बहुत जो है इसमें फ़र्क है, धरती आसमान का फ़र्क है अच्छे सूर्य और ख़राब सूर्य में, दोनों एक ही भाव में। छठे भाव में सूर्य अच्छा है तो कितने प्रभावशाली परिणाम आते हैं, बेहतरीन परिणाम देने की शक्ति रखता है, और अगर कमज़ोर हो गया तो उतने ही नकारात्मक, उतने ही खराब परिणाम देने की ताकत होती है। तो इसलिए कुंडली में उसको ज़रूर देखिए कि कैसे वो अगर हरकत कर रहा है, किस तरीके के योग हैं और कैसी उसकी परिस्थिति है, तभी जो है किसी निष्कर्ष पे आइएगा। बाकी यहाँ पे हमने एक जनरल डिस्क्रिप्शन दिया है कि सूर्य छठे में किस प्रकार के सामान्य रूप से परिणाम दे सकता है, अच्छा या ख़राब जैसा हो। तो मेरे ख्याल से आपको यहाँ पे काफ़ी हद तक चीज़ें समझ आई होंगी कि आ, सूर्य के छठे में किस तरीके के रिजल्ट आते हैं। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरी website, Facebook page और Instagram पे भी जा सकते हैं, इनके लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अन्यथा हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दें। नमस्कार और धन्यवाद।